Hello friends, welcome to my channel study with Ankita. स्वागत है आप सभी का मेरे इस चैनल पर। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे SSC CHSL का प्रीवियस ईयर जीके पेपर। ये हमारा सेट एट्थ है और ये पेपर है 4th July 2019 का और मॉर्निंग शिफ्ट का ये पेपर है। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो की हर नोटिफिकेशन मिल सके। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, all the four rivers mention below are the rivers of Kerala, which of these is the southern most river of the state. यानी कि क्वेश्चन में कह रहा है कि जो चारों ये हमें नदियाँ गिवन हैं ये केरला की हैं, बट इनमें से जो सबसे साउथ में है वो हमें बतानी है। तो आपको पता होगा डायरेक्शंस का, ये होता है हमारा नॉर्थ यानी कि ऊपर वाला नॉर्थ, और जो हमारा राइट हैंड होता है वो होता है हमारा ईस्ट, और जो लेफ्ट हैंड वो होता है डब्ल्यू यानी कि वेस्ट, और जो हमारे पैरों की तरफ होता है उसे बोलते हैं हम साउथ, यानी कि हमें साउथ की तरफ यानी कि सबसे नीचे की तरफ नदी बतानी है। तो ये हमारा केरला का मैप फॉर एग्जांपल। तो हमें इस तरह जहाँ पे जो नदी जा रही है वो नदी हमें बतानी है। तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा नैयर रिवर। नैयर रिवर है जो कि सबसे साउथ में है, बाकी जो पेरियर रिवर, कुप्पम रिवर और चालियर रिवर ये रिवर्स केरला में ही हैं। तो चलिए मैप देख लेते हैं एक बार। तो ये था हमारा नैयर नदी, ये एंड में आपको नैयर नदी दिख रही है ना, ये है नैयर नदी, ठीक है। ये देखिए ये है एंड वाली नदी नैयर नदी। आगे जो हमारा केरला था वो बना था वन फर्स्ट नवंबर 1956 को। इसकी कैपिटल है Thiruvananthapuram, number of districts 14, governor है आरिफ मोहम्मद खान, आरिफ मोहम्मद खान। चीफ मिनिस्टर है Pinarayi Vijayan, Pinarayi Vijayan. Member of legislative assembly 144 सीटें, लोकसभा की 20 सीटें हैं और राज्यसभा की यहाँ पे 9 सीटें। केरला के जो बाउंड्री बाउंड्रीज टच होती हैं वो होते हैं कर्नाटका से और तमिलनाडु से। वाटर बॉडी टच होती है अरेबियन सी से। केरला के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स पढ़ लेते हैं। Anamudi Shola national park, Eravikulam national park, Manikettan national Shola national park, Pambadum Shola national park, Periyar national park और साइलेंट वैली नेशनल पार्क। आप याद कर सकते हैं कि जिनके पीछे शोला लगता है वो नेशनल पार्क कौन से स्टेट में होंगे, तो केरला में होंगे। एराविकुलम नेशनल पार्क भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और पेरियर नाम से एक, एक यहाँ पे नदी भी है। और एक होता है साइलेंट वैली नेशनल पार्क। आप इसे पिन वैली नेशनल पार्क से कंफ्यूज मत कीजिएगा क्योंकि वो है उत्तराखंड में और साइलेंट वैली है हमारा केरला में। आगे बात कर लेते हैं हमारे केरला की जो रिसेंट न्यूज़ है। तो केरला जो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने है इसमें एक सेशन शुरू किया था देखो अपना देश के नाम से, जो टाइटल था जिसका नाम था exploring river Nila of Kerala. तो जान की जहाँ पे टूरिज्म बनाने के लिए ये शुरू किया गया था। केरला के एक हॉस्पिटल है एर्नाकुलम में, जहाँ पे एक कर्मी बोट नामक से एक रोबोट डेवलप डिप्लॉय किया गया है ताकि वो जो फूड और मेडिसिन हैं कोरोना वायरस पेशेंट्स को वो सर्व कर सकें। यहाँ पे एक तरह का तिरंगा इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है जिसमें कि जो कोरोना वायरस पेशेंट्स हैं उन्हें स्कैन करने के लिए ये किया गया है।
एक और नया मिशन लॉन्च किया गया है, mission grand care, mission grand care, ताकि जो हमारे एल्डरी लोग हैं, यानी कि जो बड़े बुजुर्ग लोग हैं, उनके, उन्हें सेफ रखा जा सके कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान। तो मिशन ग्रैंड केयर आपसे पूछ सकते हैं कि कौन सी स्टेट में शुरू किया गया है, तो केरला में। अभी हाल ही में केरला का जो गोल्ड स्कैम है वो भी काफ़ी चर्चा में आया गया था, क्योंकि जो हमारे डिप्लोमेट्स होते हैं, कॉन्सुलेट होती है जहाँ पे जो यूएई है, वहाँ से कुछ थर्टी के जी तक गोल्ड भी बरामद किया गया है। इसमें जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम भी सामने आ रहा है। आगे the first health minister of independent India was, यानी कि जो हमारे फर्स्ट हेल्थ मिनिस्टर थी इंडिपेंडेंट इंडिया की, वो कौन थी? तो इसका सही आंसर होगा हमारी राजकुमारी अमृत कौर, राजकुमारी अमृत कौर। और मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद थे हमारे first education minister, first education minister. Sardar Vallabh Bhai Patel थे हमारे फर्स्ट डिप्टी मिनिस्टर, ओ सॉरी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है, डिप्टी पीएम, और हमारे फर्स्ट होम मिनिस्टर भी यही थे, ठीक है। और विजयलक्ष्मी पंडित ये थी जवाहरलाल नेहरू जी की बहन, जिन्होंने कि सबसे पहले यूएन में हमें रिप्रेजेंट किया था। Who among the following was killed by Chhatrapati Shivaji in the battle of Pratapgarh, यानी कि जो बैटल ऑफ प्रतापगढ़ हुई थी तो उसमें से जो महाराजा छत्रपति शिवाजी थे उन्होंने किसको मार गिराया था? तो इसका सही आंसर होगा अफजल खान को। ये बैटल हुई थी 1659 में, 1659 में कहाँ पे हुई थी? मराठा किंग से, जो महाराष्ट्र में हुई थी, सतारा के पास, ठीक है। कौन कौन सी फोर्सेस थे? एक तो मराठा किंग थे जिनमें छत्रपति शिवाजी महाराज लीड कर रहे थे, और एक आदिलशाही जनरल अफजल खान थे। तो मराठा ने क्या किया था, जो आदिलशाही की फोर, फोर्सेस थी उसे डिफीट कर दिया गया था, और इस बैटल में जो अफजल खान था वो मारा गया था। According to Indian Bureau of Mines, which of the following state has the largest reserve of silver in India? यानी कि इंडियन ब्यूरो के हिसाब से कौन सी स्टेट में सबसे जो सिल्वर है यानी कि चांदी है उसका सबसे बड़ा उत्पादक स्टेट है? तो इसका सही आंसर होगा यानी कि लार्जेस्ट रिजर्व है राजस्थान। राजस्थान में सबसे ज़्यादा जो सिल्वर है वो पाया जाता है। राजस्थान में टोटल हमारे इंडिया का 87% सिल्वर पाया जाता है। और जहाँ पे जो सबसे पॉपुलर माइंस हैं वो है जवाहर माइंस जो कि उदयपुर में है, और साथ ही में जो हमारे कर्नाटका और आंध्र प्रदेश में भी पाया जाता है सिल्वर। अगर आपसे देश पूछा जाए कि कौन सा देश में सबसे ज़्यादा सिल्वर पाया जाता है तो इसका सही आंसर होगा हमारा पेरू। पेरू एक साउथ अमेरिकन कंट्री है और पेरू की कैपिटल है लीमा, लीमा, ठीक है, साउथ अमेरिकन कंट्री है, इसमें सबसे ज़्यादा सिल्वर प्रोड्यूस किया जाता है। आगे, who defeated India Saurabh Kothari in final to win the 2019 Pacific International Billiards Championship? यानी कि हमारे सौरभ कोठारी को international Pacific international billiards championship में किसने हराया था? तो इसका सही आंसर होगा पीटर गिलक्रिस्ट ने। पीटर गिलक्रिस्ट ने इसे हराया था सौरभ कोठारी को।
आगे, as of June 2019 who among the following is the chairman of the fifteenth finance commission of India? यानी कि जो हमारे पंद्रहवां Finance commission है उसके चेयरमैन कौन है? इसका सही आंसर होगा हमारा एन के सिंह। एन के सिंह है हमारे पंद्रहवें चेयरमैन। चेयर Finance commission के बारे में पढ़ लेते हैं। Finance commission हमारी एक इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, क्योंकि इस हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इसके लिए एक आर्टिकल है जो इसका नाम है 280। जो 280 है वो हमारे Finance commission के बारे में बताता है। Finance commission का ऑब्जेक्टिव क्या होता है, यानी कि Finance commission क्यों बनाया जाता है, ताकि जो सेंटर और स्टेट के बीच जो फाइनेंशियल रिलेशनशिप होते हैं उसे मैनेज कर सके, ताकि जो टैक्सेस का बंटवारा हो सकता है उसके बारे में ये बात करता है। सेंटर और स्टेट के बीच बीच में फाइनेंस को लेकर कोई भी टकराव ना हो, ये डिसाइड करता है। हमारे जो फर्स्ट Finance commission के चेयरमैन थे वो थे केसी नियोगी। केसी नियोगी। Finance commission किसके द्वारा स्टैब्लिश किया जाता है? तो ये किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा। The first Finance commission हमारे कब कब आया था? तो आया था 1951 में, और इसका जो टेन्योर होता है वो होता है पाँच साल का। आगे, which of the following books was not written by the great Indian poet and dramatist Mahakavi Kalidas? इनमें से कौन सी बुक है जो कि हमारे महाकवि कालिदास के द्वारा नहीं लिखी गई है? तो इसका सही आंसर होगा हमारा मालती माधवा। ये बुक का, कालिदास के द्वारा नहीं लिखी गई, बल्कि ये लिखी गई है भाभूटी के द्वारा। ठीक है, और बाकी की बुक्स शकुंतला, ऋतुसंहार, मालविका मित्रम और जो एक बुक काफ़ी और फेमस है कालिदासा की वो है अभिज्ञान शकुंतलम। ये सारी बुक्स कालिदासा के द्वारा लिखी गई हैं, पर जो बुक है मालती माधवा ये लिखी गई है बानबूटी के द्वारा। तो माल, Malati Madhava written by a renowned Sanskrit writer and author Bhavabhuti. Who among the following was the first Indian cricketer to hit a century in the very first session of a test match? यानी कि टेस्ट मैच के फर्स्ट सेशन में ही किसने हमारे फर्स्ट इंडियन क्रिकेटर थे जिन्होंने सेंचुरी बना दी थी? तो इसका सही आंसर होगा हमारा Shikhar Dhawan. Shikhar Dhawan is the right answer. आगे, in May 2019 which one of the following organisations was banned by the government of India? यानी कि इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन थी जो कि हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा बैन कर दी गई थी? तो इसका सही आंसर होगा जमाते उल मुजाहिदीन बांग्लादेश। जमाते उल मुजाहिदीन बांग्लादेश। आगे, who among the following pioneered binary logic and arithmetic in computers programming? यानी कि किसने बाइनरी लॉजिक और अर्थमेटिक बताया था कंप्यूटर लैंग्वेजेस में? तो इसका सही आंसर है Claude Shannon. Claude Shannon. Which of this is not a water borne disease? यानी कि इनमें से जो पानी से रोग नहीं फैलता है वो कौन सा है? तो इसका सही आंसर हमारा होगा मम्प्स। मम्प्स यानी कि एक तरह का ये वायरल डिजीज़ है जो कि फैलता है रुबेला नाम के वायरस से।
ठीक है, बाकी जो टाइफाइड, हेपेटाइटिस, कोलेरा, ये सब वाटर बोर्न डिजीजेज हैं। और वाटर बोर्न डिजीजेस कौन से हैं हमारे? Polio, malaria, cholera, dengue, scabies, typhoid, anaemia, diarrhoea etcetera. In May 2019, who among the following become the only mountaineer in the world to hold the record for most summits on Mount Everest? यानी कि इनमें से कौन से माउंटेनर माउंटेनर हैं, यानी कि पर्वतरोही हैं, जिन्होंने सबसे ज़्यादा बार माउंट एवरेस्ट को फतेह किया है? तो इसका सही आंसर होगा कामी रीता शेरपा। कामी रीता शेरपा, इन्होंने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया और उन्होंने 24 बार टोटल माउंट एवरेस्ट को फतेह किया है। काफ़ी मतलब इंस्पायरिंग पर्सनैलिटी है ये, ये है कामी रीता शेरपा। आगे, which mountains are on the Indian eastern border with Myanmar? यानी कि कौन से माउंटेन्स हैं जो कि हमारे इंडिया के ईस्टर्न बॉर्डर से टच होते हैं, यानी कि ईस्टर्न यानी कि इस वाली साइड में ईस्टर्न बॉर्डर्स, तो ईस्टर्न बॉर्डर जो, जो कि हमारे रेंजेस आते हैं वो आते हैं पूर्वांचल रेंजेस, पूर्वांचल रेंजेस। तो ये देखिए, ये है मैप, ये है हमारे पूर्वांचल रेंजेस और ये है म्यांमार। तो म्यांमार के साथ इसकी जो बाउंड्री टच होती है, तो पूर्वांचल रेंजेस में कौन से रेंजेस आ जाते हैं? तो पटकाई, पटकाई हिल्स, बर, बराली रेंज, नागा हिल्स, लुशाई हिल्स और जामपुई हिल्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जो हिल्स हैं उनकी रेंजेस हैं। Where was the second Shanghai Cooperation Organisation mass media forum held from 23 to 26 May 2019? यानी कि जो शंघाई कॉरपोरेशन का 2019 की जो मास मीडिया फोरम थी वो कहाँ पे हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा किर्गिस्तान में। किर्गिस्तान की कैपिटल है बिश्केक। ठीक है, आगे हम एससीओ के बारे में बात कर लेते हैं। तो एससीओ का जो हेडक्वार्टर्स है वो है बीजिंग में, चाइना में। याद रखेगा शंघाई मतलब कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर्स शंघाई में नहीं है, बल्कि इसके हेडक्वार्टर्स हैं बीजिंग में। और इसके जो पांच मेंबर थे वो थे, जो फाउंडिंग मेंबर्स थे वो थे चाइना, रशिया, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान। जो इसका इसके बाद जो इसके ऐड हुआ था वो था उज्बेकिस्तान, और इसके बाद इंडिया और पाकिस्तान भी इसमें ज्वाइन किए गए थे 2017 में। तो अब टोटल है एससीओ के एट मेंबर्स। एससीओ ने अभी जो अपनी वंडर्स ऑफ लिस्ट है वो भी जारी की थी, जिसमें से इंडिया का statue of liberty, तो सॉरी स्टैचू ऑफ यूनिटी है जो हमारा, I am sorry statue of unity जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को डेडिकेटेड है, जो कि गुजरात में है, वो भी इस लिस्ट में शामिल किया गया है। जो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जयंती यूनिटी डे मनाया जाता है वो मनाया जाता है इकतीस अक्टूबर को। इन्हीं की याद में हम यूनिटी डे मनाते हैं। Who is the author of the autobiography playing it my way? यानी कि प्लेइंग इट माई वे के ऑथर कौन है? तो इसका सही आंसर होगा Sachin Tendulkar ji. Sachin Tendulkar playing it my way.
Desktop computers, laptop computers, tablets and smartphones are different types of, यानी कि ये कौन से तरह के टाइप्स हैं। तो सुपर कंप्यूटर्स तो काफ़ी मतलब लार्ज स्केल में होते हैं, जैसे कि हम काफ़ी एडवांस काम कर सकें। तो इसका सही आंसर होगा हमारा माइक्रो कंप्यूटर्स। ये माइक्रो कंप्यूटर्स की रेंज में आते हैं।
Which one of the following is defined as the proportion of highly liquid assets held by financial institutions to ensure their ongoing ability to meet short-term obligations? इसे मैं आपको आसान भाषा में समझाऊं तो आप इसे एक बैंक से समझ सकते हैं। आप बैंक में क्या करते हैं, अपने पैसे डिपॉजिट करते हैं और फिर जो बैंक होता है वो आपके डिपॉजिट किए गए पैसे आगे लोन पर दे देता है। इसी से बैंक को कमाई होती है। फॉर एग्जांपल, आप अब समझने की कोशिश कीजिए, आपने बैंक में दस हज़ार रुपये जमा कराए। क्यों कराए? ताकि आपको जब बाद में ज़रूरत पड़ेगी आप वापस बैंक से ले लोगे और साथ में आपको कुछ इंटरेस्ट भी मिल जाएगा। बट आप अगले महीने बैंक के पास गए, बैंक ने क्या किया था, जो आपके दस हज़ार रुपये लिए वो आगे लोन में पकड़ा दिए। अब आप बैंक से दोबारा पैसे वापस लेने गए अपने जो दस हज़ार आपने जमा कराए थे, तो बैंक आपको क्या बोलेगा कि मेरे पास तो पैसे ही नहीं है, जो आपके पैसे थे वो तो मैंने किस पे दे दिए, लोन पे दे दिए। फिर आप इसका मतलब क्या हुआ, आपके पास तो जो आपने पैसे जमा कराए थे वो बैंक में भी सेफ नहीं है, यानी कि आपको टाइम पे पैसे नहीं मिले। तो इसीलिए जो बैंक्स होते हैं उन्हें कुछ ना कुछ अमाउंट रखनी पड़ती है ताकि जो उनके शॉर्ट टर्म होते हैं, जो ऑब्लिगेशंस होते हैं, उसे फुलफिल किया जा सके। और इसी चीज़ को हम बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, लिक्विडिटी कवरेज रेशो, इसी चीज़ को, ठीक है ना। तो इसका देखो आप समझने की कोशिश कीजिए अब, the proportion of highly liquid assets held by financial institutions to ensure their ongoing ability, यानी कि जो उनकी शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशंस हैं उन्हें फुलफिल करने के लिए उन्हें कुछ हाईली असेट्स रखने पड़ते हैं, यानी कि लिक्विड असेट्स रखने पड़ते हैं, यानी कि ऐसी लिक्विड मनी यानी कि जो आपकी ईजिली काम आ सके। आगे, What is India's rank among the 180 countries on the Environment Performance Index 2018 according to the biennial report by Yale and Columbia Universities along with the World Economic Forum? तो यहाँ पे हमें इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स की रैंकिंग बतानी है इंडिया की 2018 की। तो इसका सही आंसर होगा 177 आउट ऑफ 180 कंट्रीज। ये हमारी जो रिपोर्ट है वो है 2018 की और ये रिलीज़ की जाती है येले और कोलंबिया यूनिवर्सिटी से, साथ में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम मैंने आपको कल भी पढ़ाया था, जिसका कि हेडक्वार्टर है कॉलोनी स्विट्जरलैंड में, ठीक है। और अगर हम लेटेस्ट रैंकिंग की बात करें तो 2020 की लेटेस्ट रैंकिंग है जिसमें हमारी इंडिया की पोजीशन है 168, 168। और टॉप में कौन सी कंट्री है तो वो है डेनमार्क, जो कि नॉर्मली हमेशा ही होती है। बाकी आप बाकी रैंकिंग भी देख सकते हैं। तो यूके की फोर्थ रैंकिंग है, Australia 13, यूएस 24, Russia 58, Saudi Arabia 90, China 120 और इंडिया की हमारी रैंकिंग है 168, ठीक है। What is the SI unit of pressure? Pressure की एसआई यूनिट को क्या बोलते हैं? तो इसका सही आंसर होगा पास्कल। ओम किसकी यूनिट होती है? ओम होती है रेजिस्टेंस की।
काफ़ी इजी क्वेश्चन है ये। वोल्ट होती है वोल्टोमीटर की, वोल्टेज जिससे हम वोल्टेज नापते हैं, और एम्पियर होती है करंट की, यानी कि जो हमारा इलेक्ट्रिक करंट होता है ना उसकी यूनिट, जिसे कि हम आई से भी रिप्रेजेंट करते हैं। आगे, which former जज of the Supreme Court of India was appointed as the chairperson of the News Broadcasting Standards Authority in May 2019? यानी कि न्यूज़ ब्रॉडकास्टिंग स्टैंडर्ड अथॉरिटी का हमें चेयरपर्सन बताना है जो कि एक फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज है, तो इसका सही आंसर होगा ए के सिकरी। आगे, who among the following was elected and sworn in as the sixth president of Ukraine in April May 2019? यानी कि अप्रैल मई 2019 में यूक्रेन के राष्ट्रपति किसे चुना गया था? इसका सही आंसर होगा वोल्दिमिरी जेलेंस्की। ये कॉमेडियन थे जो कि बाद में पॉलिटिशियंस बन गए, ठीक है। और जो यूक्रेन है इसकी राजधानी क्या है? कीव। यूक्रेन है, कीव है कैपिटल यूक्रेन की। आगे, Which of the following are flowerless plants that produce cones and seeds in which seeds are not encased within an ovary? यानी कि हमें फ्लावरलेस प्लांट बताने हैं जो कि जिनके जो सीड्स होते हैं वो कि ओवरी के साथ नहीं कवर अप होते, तो इसे हम क्या बोलते हैं? उसे बोला जाता है जिम्नोस्पर्म्स। इस वीडियो में मैं आपको Plant Kingdom भी अच्छे से पढ़ा देती हूँ, छोटा सा टॉपिक है, तो चलिए शुरू करते हैं। Plant Kingdom, plant Kingdom दिया था विटेकर ने। विटेकर ने पांच क्लासिफिकेशन दी थी, जिसमें भी एक Plant Kingdom अलग से क्लासिफिकेशन थी। Plant Kingdom को आगे पढ़ने से पहले हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, एक होता है क्रिप्टोग्राम्स और एक होता है फैनोग्राम्स। जो क्रिप्टो वर्ड है उसका मतलब ही होता है हिडन, यानी कि जो चीज़ हिडन हो। तो हिडन क्या है? जो हमारे जो हमारे सीड्स वगैरह वो हिडन होते हैं ना, उसे बोलते हैं हम क्रिप्टोग्राम्स। और फैनोग्राम्स में क्या होंगे? जो सीड्स विजिबल होंगे उसे हम बोलेंगे फैनोग्राम्स। तो क्रिप्टोग्राम्स को भी आगे हम तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, थैलोफाइटा, बायरोफाइटा और टेरिडोफाइटा। थैलोफाइटा और जो हमारा फैनोग्राम्स होता है इसे दो पार्ट्स में, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स। एंजियोस्पर्म्स को भी हम आगे दो पार्ट्स में, डाइकोट और मोनोकोट में डिवाइड कर सकते हैं। तो चलिए आगे थोड़ा थोड़ा पढ़ लेते हैं इनके बारे में। तो पहले पढ़ते हैं थैलोफाइटा। थैलोफाइटा क्या होता है? जिनके जो बॉडी होती है ना वो क्या होती है, वेल डिफ्रेंशिएटेड नहीं होती, यानी कि हमें पता नहीं लगता कि कौन सी उनकी स्टेम है, कौन सी रूट है, सब कुछ बीच में मिक्स होता है, उसे बोलते हैं हम थैलोफाइटा। यानी कि बिल्कुल बॉडी डेवलप नहीं है, यहाँ पे वेल डिफ्रेंशिएटेड बॉडी नहीं है। इसकी एग्जांपल्स पूछी जाते हैं पेपर में, स्पाइगुरारा, कारा, जो उलोथ्रिक्स, ठीक है ना। और यह है थैलोफाइटा की फिगर। आगे बायोफाइट्सा। बायोफाइटा में क्या होता है, थोड़े से डिफ्रेंशिएटेड बॉडी होती है, यानी कि ये थोड़े से एडवांस लेवल के प्लांट्स आ जाते हैं। इनमें लाइक स्टेम, लीफ स्ट्रक्चर्स ये थोड़ा सा विजिबल होता है, पर उनमें जो वैस्कुलर सिस्टम होता है, वैस्कुलर सिस्टम क्या होता है, जो कि जैसे हम बोलते हैं ना फोलियम और जाइलम। फोलियम क्या काम आता है, हमारे जो फूड ले, फूड ले जाने के काम आता है, और जाइलम, जाइलम यानी कि जल, जल यानी कि पानी। फोलियम तो फूड के काम आता है और जाइलम आता है जल के काम। इनमें ये वैस्कुलर सिस्टम अच्छे से डेवलप नहीं होता है, नहीं, नहीं होता है बस, ठीक है ना। और ये दोनों जगह पाए जाते हैं, यानी कि लैंड में भी पाए जाते हैं और ये पानी में भी पाए जाते हैं, इसलिए इन्हें कहा जाता है एम्फीबियंस, यानी कि एम्फीबियंस ऑफ Plant Kingdom, क्योंकि एम्फीबियंस कौन कौन होते हैं? जो कि लैंड और पानी दोनों में रह सकें। तो ये बैरोफाइट्स भी ऐसे ही होते हैं और ये लैंड और पानी दोनों में रह सकते हैं, इसलिए हम इन्हें बोलते हैं amphibians of the plant kingdom. इनके जो कॉमन एग्जांपल्स हैं वो हैं मोसिस और मार्शेंटिया। ठीक है, आगे आगे हमारे टेरिडोफाइट्स। टेरिडोफाइट्स में आगे थोड़े से ये और डेवलप हो जाते हैं, इनमें जो वेल डिफरेंशिएटेड स्ट्रक्चर आ जाता है such as stems, root, leaves as well as vascular system, और इनके अंदर एक वस्कुलर सिस्टम भी उपस्थित होता है, यानी कि फोलियम और जाइलम भी उपस्थित होते हैं। ठीक है, इनके जो एग्जाम्पल्स काफ़ी कॉमन आते हैं वो होते हैं फर्न्स, जो कि हम काफ़ी डेकोरेटिव चीज़ के लिए यूज़ करते हैं, horsetails, Marsilea are some common examples of pteridophytes. ठीक है, आगे जिम्नोस्पर्म्स। जिम्नोस्पर्म्स क्या होता है? ये तरह के वस्कुलर प्लांट्स होते हैं, इनमें भी वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी है, वस्कुलर सिस्टम है, बट इनकी इनमें क्या होता है, जो इनके इनमें, इनमें सीड भी होते हैं, बट जो सीड होते हैं वो नेक्ड होते हैं। ठीक है, इनके इनके जो सीड होते हैं वो तो बाहर विजिबल होते हैं, बट इनके जो सीड होते हैं वो नेक्ड होते हैं। जैसे देखिए इसमें जो सीड है ये बाहर ही विजिबल हैं, इनके सीड है अंदर नहीं छुपे हुए हैं। नेक्ड एंड स्पर्मा सीड, ठीक है ना, जो वर्ड जिम्नो होता है उसी का मतलब होता है नेक्ड, यानी कि बिना कवर किए हुए, इनमें कोई भी कवरिंग नहीं होती है, which means they are not enclose within a fruit. जैसे एक फ्रूट होता है, कोई भी फल है उसके अंदर सीड होता है, पर ये सीड जो, जो इनके सीड होते हैं वो बाहर ही होते हैं। ठीक है, और ये देखिए ये काफ़ी एग्जाम्पल्स हैं, pines, deodar, redwood etcetera are few examples. आगे हम एंजियोस्पर्म्स की बात करें तो एंजियोस्पर्म्स क्या है? वस्कुलर प्लांट्स हैं, वस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट होगा इनमें, that possesses special characteristics such as flowers and fruits. इनमें फ्लावर्स भी होंगे और फ्रूट्स भी होंगे। ये भी सीड बेयरिंग प्लांट्स हैं, इनमें भी सीड होंगे, बट क्या होंगे वो, उनके सीड क्या होंगे, मतलब कवर होंगे, ढके हुए होंगे, यानी कि इंक्लोज्ड होंगे। जो एनजीओ वर्ड होता है उसी का मतलब होता है कवर्ड होना। तो देखिए देखिए एनजीओ वर्ड का मतलब है कवर्ड होना और स्पर्म का मतलब होता है सीड्स, यानी कि जो इनके सीड्स हैं वो है कवर्ड होंगे। और ठीक है, इनके जो सीड्स हैं वो किसमें इंक्लोज होंगे, जो फ्रूट होता है ना उसके अंदर ही इनके बीज छिपे हुए होते हैं। ये फ्लावरिंग प्लांट्स में होते हैं, इनमें फ्लावर्स आते हैं। कॉमन एग्जाम्पल्स कौन से हमारे, मैंगो ट्री और पोमीग्रेनेट प्लांट एक्सेट्रा। ठीक है, आगे आगे हम जब एंजियोस्पर्म्स को भी दो तरीके से डिवाइड कर, कर सकते हैं, कोटिलेडन से, यानी कि जैसे दो कोटिलेडन्स होते हैं, जैसे आप छोले के बीज होते हैं ना उसमें दो होते हैं, उसी तरह का से दो तरीके से डिवाइड कर सकते हैं, डाइकोट और मोनोकोट और डाइकोट। मोनोकोट में सिंगल और डाइकोट में हमारा होगा डबल। तो ये मैंने आपको ब्रीफ में थोड़ा सा Plant Kingdom पढ़ा दिया है, आशा करती हूँ आपको ये पसंद आया होगा। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। As per the constitution of India, the president may resign his office by writing under his hand address to. यानी कि हम कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से अगर प्रेसिडेंट ने अपना रेजिग्नेशन देना है तो वो किसे दे सकता है, तो वो दे सकता है हमारे वाइस प्रेसिडेंट को। और वाइस वर्सा अगर वाइस प्रेसिडेंट को भी रेजिग्नेशन देना है तो वो प्रेसिडेंट को दे सकता है। ठीक है, आइए थोड़ा सा प्रेसिडेंट के बारे में जान लेते हैं। प्रेसिडेंट के जो आर्टिकल वो लिखा हुआ है हमारे आर्टिकल नंबर 5278 में, पार्ट हमारे 5 of the constitutional that deal with the union executive. According to article 52 India shall have a president, यानी कि आर्टिकल 52 बताता है कि इंडिया के पास एक प्रेसिडेंट होगा। इन द प्रेसिडेंट, जो प्रेसिडेंट के इलेक्शन होते हैं, प्रेसिडेंट के इलेक्शन हम डायरेक्टली नहीं करते हैं, जो हमारे इनडायरेक्ट वे से चुने जाते हैं, जो कि हमारे इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं both the houses of parliament, यानी कि राज्यसभा और लोकसभा। ध्यान रखिएगा यहाँ पे नॉमिनेटेड वर्ड नहीं यूज किया गया है, यानी कि जो प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है वो कभी भी प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। और elected members of the state legislature, उनकी जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज होती हैं उनके जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं। और जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं दिल्ली और पुडुचेरी के, ये सिर्फ दो ही यूनियन टेरिटरीज हैं जिनके जो मेंबर्स हैं इलेक्टेड मेंबर्स हैं जो कि प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट हुआ है, पूछा जाता है कि कौन से यूनियन टेरिटरीज के टर्शरी के मेंबर्स प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, तो इसका सिर्फ आंसर होगा दो, दिल्ली और पुडुचेरी के। आगे अगर हम प्रेसिडेंट बनना चाहते हैं तो प्रेसिडेंट के बनने के लिए कुछ शर्तें हैं। प्रेसिडेंट की जो आयु होनी चाहिए मिनिमम होनी चाहिए थर्टी फाइव ईयर्स ओल्ड, एक इंडियन सिटीजन होना चाहिए और वो एलिजिबल होना चाहिए एक लोकसभा का मेंबर के लिए। प्रेसिडेंट के इम्पीचमेंट, यानी कि इम्पीचमेंट मतलब क्या होता है कि अगर प्रेसिडेंट कॉन्स्टिट्यूशन से बाहर कोई काम करे, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन के बिना कोई जो हमारा संविधान है उसके विरुद्ध कोई काम करे तो प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट किया जा सकता है। प्रेसिडेंट का मतलब इम्पीचमेंट जो हमारे दोनों हाउसेस हैं उनमें किसी से भी स्टार्ट किया जा सकता है। और ठीक है, और आगे आपको बता दूं जो आर्टिकल 56 है वो बताता है प्रेसिडेंट के टेन्योर के बारे में। प्रेसिडेंट का टेन्योर कितना होता है, फाइव साल का, फाइव ईयर्स का। और 54 आर्टिकल बताता है president of election, presidential election के बारे में। और फिफ्टी फिफ्थ होता है कि जो मैनर होता है प्रेसिडेंटल इलेक्शन का, जो होता है सिंगल ट्रांसफरेबल वोट से मैनर किया जाता है, वो बताया जाता है आर्टिकल 55 में। ये आर्टिकल्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये याद करिएगा क्योंकि ये पेपर में अक्सर पूछे जाते हैं, डायरेक्ट पूछे पूछे ले जाते हैं कि बताइए कि जो टेन्योर है प्रेसिडेंट का वो कौन से आर्टिकल में लिखा गया है, तो आपको ये सब कुछ आना चाहिए। आगे बात करते हैं, आगे हम थोड़ी सी पावर बात करते हैं 123 की, power of the president to promulgate ordinance. Ordinance क्या होते हैं कि फॉर एग्जांपल जब जो दोनों सेशंस हैं राज्यसभा और लोकसभा जब सेशन से नहीं होते हैं तब हमें कोई मतलब जल्दी में कोई बिल लाना होता है तो जो पावर है प्रेसिडेंट के पास पावर होती है कि वो ऑर्डिनेंस लाकर बिल पास करवा सकते हैं। और ये ऑर्डिनेंस लागू होता है सिर्फ छः महीने के लिए। इसके बाद जब भी सेशन शुरू होगा तब जो ऑर्डिनेंस है जो प्रेसिडेंट ने पास किया था उसे लोकसभा या राज्यसभा दोनों से पास करवाना पड़ेगा उसे एक एक्ट बनाने के लिए। बट जब सेशन में नहीं होते लोकसभा और राज्यसभा तब प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस ला के कोई बिल बना, कानून बना सकता है। ये सिर्फ छः महीने के लिए लागू होता है। और अगर प्रेसिडेंट की पोस्ट वैकेंट है जो इन द फॉलोइंग वेज, यानी कि प्रेसिडेंट की जो पोस्ट है, यानी कि प्रेसिडेंट का जो टेन्योर है वो खत्म हो चुका है, या फिर प्रेसिडेंट ने रेजिग्नेशन दे दिया, या फिर जो प्रेसिडेंट की इम्पीचमेंट प्रोसेस होगी, ठीक है, तो इस तरीके से जो पोस्ट है प्रेसिडेंट की वो खाली हो सकती है। प्रेसिडेंट जो हमारे हेड होते हैं वो होते हैं मिलिट्री फोर्सेस के हेड। आपको बात बता दूं, अगर प्रेसिडेंट की पोस्ट खाली हो जाए तो छः महीने के अंदर अंदर जो प्रेसिडेंट के इलेक्शन करवाना कंपलसरी होता है। अगर प्रेसिडेंट बीमार हैं, जब प्रेसिडेंट की टेन्योर खत्म होने से पहले ही मृत्यु हो जाती है, तो जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं वो प्रेसिडेंट की तरह एक्ट कर सकते हैं। अगर वाइस प्रेसिडेंट भी अवेलेबल नहीं है तो कोई भी सुप्रीम कोर्ट का जो चीफ जस्टिस होता है वो प्रेसिडेंट की जगह इलेक्शन ले सकता है। बट अगर मान के चलिए अगर सुप्रीम कोर्ट का जज भी नहीं है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस भी अवेलेबल नहीं है उस टाइम पे, तो जो भी बाकी सीनियर जजेस हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट में इतने जजेस होते हैं उनमें से कोई जो सीनियर जज होगा उसे प्रेसिडेंट की पोजीशन दे दी जाएगी। प्रेसिडेंट हेड होते हैं हमारे मिलिट्री फोर्सेस के। President can appoint a commission, president appoint कर सकते हैं कमीशन को, तो जो हमारी एससी और एसटी कंडीशंस के लिए इन्वेस्टिगेट करने के लिए। President can declare any area schedule area, यानी कि प्रेसिडेंट को चाहे कोई भी एरिया को शेड्यूल एरिया डिक्लेयर कर सकते हैं, प्रेसिडेंट के पास ये पावर होती है। और जो प्रेसिडेंट होते हैं वो Finance commission का भी चेयरमैन चूज करते हैं। ये मैंने आपको इसी वीडियो में बताया है कि Finance commission प्रेसिडेंट के द्वारा ही नियुक्त किए जाते हैं। तो ये थी हमारी थोड़ी सी जानकारी प्रेसिडेंट के बारे में। तो आगे हमारा क्वेश्चन है, to which state does the noted Padma Shri awardee and Sufi saint Ibrahim Sutar belong, यानी कि जो इब्राहिम सूतर हैं वो कौन सी स्टेट से बिलोंग करते हैं? तो इसका सही आंसर हमारा होगा कर्नाटका से, ये बिलोंग करते हैं कर्नाटका से। तो ये था हमारा आखिरी क्वेश्चन। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मैंने काफ़ी आपसे इसमें इंपॉर्टेंट कंसेप्ट डिस्कस किए हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको इसकी PDF चाहिए तो this is my Telegram channel, you can join me here, study with Ankita के नाम से चैनल आपको मिल जाएगा। तो थैंक यू।